हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जोड़, घटाना, गुणा एवं भाग को हल करना सीखेंगे। फ्रेंड्स, जब आपको ये चारों जो संक्रियाएँ एक ही में दे दे तो आप कैसे हल करेंगे, चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने एक प्रश्न लिया गया है। देखिए ये लिखा है पाँच गुणे पाँच माइनस चार भागे दो प्लस चार। इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हल करेंगे फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा सिंपल है, इसको आप सिंपल तरीका से हल करेंगे। चलिए फ्रेंड्स देखिए, इसको हल करते समय बस कुछ मुख्य बातों को ध्यान दिया जाता है। देखिए वो बात क्या है, देखिए पहले नंबर पे जब इस प्रकार से जोड़ घटाना गुणा भाग एक ही में दे दे तो उसको हल करते समय हमेशा ध्यान दिया जाता है कि पहले नंबर पे भाग हल किया जाता है, दूसरे नंबर पे गुणा को हल किया जाता है, तीसरे नंबर पे आपको जोड़ और चौथे नंबर पे आप घटाना हल करेंगे। चलिए इसको हल करके देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको हल करते हैं, कैसे हल करेंगे अभी पता है। पहले नंबर पे क्या हल करना है, आपको भाग हल करना है। तो भाग कहाँ पे, देखिए ये दोनों भाग है, यानी कि ऐसे घेर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा जितनी संख्या बच रही उसको उसी तरह उतार लीजिए। देखिए पाँच है गुणे पाँच है और माइनस, अब देखिए दो का भाग चार में देंगे कितना होगा, दो का भाग चार में देंगे दो बार जाएगा, ठीक है। यहाँ पे धन का चिन्ह है, धन ले लेंगे प्लस चार, देखिए हो गया। अगला स्टेप क्या करना है, दूसरे नंबर पे गुणा हल करना है। गुणा की घेरिए कहाँ पे, देखिए ये गुणा है, ठीक है, इसी को हल कर लीजिए। देखिए पाँच के पाँच में गुणा करेंगे कितना होगा, पाँच हाँ पच्चीस होगा, माइनस दो प्लस चार। अब अगला स्टेप क्या है फ्रेंड्स, आपका अगला तीसरे नंबर पे है, आपको क्या हल करना है, जोड़। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, जोड़ में खाली धन धन को आपस में जोड़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे 25 लिखा है, यहाँ पे 4 लिखा है, अर्थात 25 और 4 को आपस में जोड़ेंगे, ठीक है। इसमें 2 को मत जोड़ दीजिए, इसलिए कि 2 माइनस दो है ना, तो आपस में किसको जोड़ेंगे, 25 और 4 को। तो 25 और 4 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, उनतीस होगा, माइनस दो है तो माइनस दो लिख लीजिए। अगला स्टेप क्या आपका बच रहा है, घटाना है, तो संख्या को क्या कीजिए, घटा लीजिए। तो उनतीस में से दो जाएगा, सत्ताईस हो जाएगा। फ्रेंड्स यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। चलिए एक और एग्जाम्पल से समझते हैं फ्रेंड्स, जैसे कंसेप्ट आपका क्या हो जाए फ्रेंड्स, क्लियर हो जाए। आपके सामने अगला प्रश्न है, देखिए दस माइनस पाँच गुणे दो धन आठ भागे चार। फ्रेंड्स अभी ऊपर आपको समझाए हैं ऊपर वाले प्रश्न में कि सबसे पहले भाग को हल करना है, अर्थात इसको सबसे पहले हल कीजिए, ठीक है। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके अलावा जितनी संख्या बच रही है उतार लीजिए। देखिए दस माइनस पाँच गुणे दो, ठीक है, और यहाँ पे धन चार का भाग आठ में देखेंगे कितना होगा, चार दूना के आठ। अगला स्टेप दूसरे नंबर पे किसको हल किया जाता है फ्रेंड्स, गुणा को। तो गुणा का हल कीजिए, देखिए गुणा यहाँ पे है, इसको हल करना है। इसके अलावा जो संख्या बच रही है उसको उतार लीजिए। यहाँ पे आपका दस है माइनस, देखिए दो का पाँच में करेंगे दो पाँच दस होगा, प्लस दो होगा। अगले स्टेप पे क्या बताएं फ्रेंड्स, तीसरे नंबर पे आपको जोड़ हल करना है। जोड़ में देखिए क्या है, धन वाला, यानी कि दस ये धन में है और दो है, तो इन दोनों को आपस में जोड़ेंगे, ठीक है। तो दस दो कितना हो जाएगा आपका, बारह होगा, माइनस दस बच रहा है, दस उतार लीजिए। अगला स्टेप में क्या करना है कि दस में से दस, अरे सॉरी दोस्तों, बारह में से दस को घटाना है, तो बारह में से दस घटाइए कितना हो जाएगा, दो। यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप स्टेप बाय स्टेप लगाएंगे तो इस प्रकार से जोड़ घटाना गुणा भाग जब एक ही में आपको हल करना होगा तो कभी आपसे मिस्टेक नहीं होगा, कभी आपसे ये सवाल गलती भी नहीं होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार के प्रश्न को आप सिंपल तरीका से इसी प्रकार लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.